दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाला हूं कि दोस्तों हमारे जैसा लोगो कैसे बनाइएगा। तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं। तो फाइनली दोस्तों क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह का वीडियो पाने के लिए। तो सबसे पहले दोस्तों आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा दोस्तों, पिक्सल ऐप और पिक्सार्ट ऐप। तो उस एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को, पिक्सल ऐप को ओपन करना है और ओपन करते ही आपको दोस्तों मैंने पहले डिजाइन कर रखा है इसलिए मेरा इस तरह का दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले इसको मैंने डिलीट कर दूंगा, आपको हर एक स्टेप बताऊंगा समझा कर और बनाकर दिखाऊंगा। तो दोस्तों इस तरह के करने के बाद आपको फाइनली दोस्तों क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको इसको गोला वाले पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको गोला कर देना है और गोला करने के बाद दोस्तों इसको कॉपी करना है तीन बार। तीन बार कॉपी करने के बाद दोस्तों इसको कलर पर आना है और कलर पर क्लिक करके इसको रेड कलर कर देना है और सही के टिक पर निशान लगा देना है। लगाने के बाद दोस्तों फिर से इस वाले को सेलेक्ट करना है और इस वाले को सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको क्या करना पड़ेगा, पीला कलर कर देना है। जिस तरह मैं कर रहा हूँ उसी तरह आप करिएगा तब आपको बना पाइएगा। तो दोस्तों इसको फिर से इस कलर पर क्लिक करेंगे और इसको अनेबल कर देंगे। अनेबल करने के बाद दोस्तों इस पीला वाले को सेलेक्ट कर लेंगे और पीला वाले को सेलेक्ट करके दोस्तों इस तरह के एडजस्ट इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देना है। एडजस्ट करने के बाद दोस्तों इसको दो को लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद दोस्तों इस तीसरे को लेना है। तीसरे को लेने के बाद दोस्तों इस तरह के एडजस्ट कर देना है। इस तरह एडजस्ट करने के बाद दोस्तों फिर से आपको कलर पर क्लिक करना है और कलर पर क्लिक करके इसको अनेबल कर देना है। अनेबल करने के बाद दोस्तों इसको कथक कलर लेना है। जिस तरह मैं ले रहा हूं उसी टाइप से आप लीजिएगा। इस तरह लेने के बाद दोस्तों इसको लॉक करना है और लॉक करने के बाद फाइनली दोस्तों क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको इसको इस पर क्लिक करके और यहाँ आकर के इसको तीनों को एक कर देना है। और इस तरह एक करने के बाद दोस्तों इसको फिर से बैक आ जाना है और यहाँ पे इसको बैठा देना है। बैठाने के बाद दोस्तों इस पर फिर से क्लिक करेंगे और इसको यहाँ एडजस्ट कर देंगे। जिस तरह से दोस्तों मैं कर रहा हूँ उसी टाइप से आप कर लीजिएगा। करने के बाद दोस्तों इस तरह के कर लेना है और इस तरह के करने के बाद दोस्तों फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और फ्रॉम गैलरी में आ जाना है। और फ्रॉम गैलरी में आने के बाद दोस्तों आपको कोई भी डिजाइनर ले लेना है, जैसे इस तरह का मैं ले लिया हूँ, मेरा पहले का ले लिया हूँ। इसको लेने के बाद दोस्तों इस तरह के कर देना है और इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस कलर पर आना है और इसको अनेबल करना है। अनेबल करने के बाद इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद उस कलर नहीं मिल रहा है तो दोस्तों इस पर क्लिक करना है आपको और इस वाले को सेलेक्ट कर लेना है। इस वाले को सेलेक्ट करने के बाद इसको जूम करके यहाँ लाना है और यहाँ लाने के बाद इसको सही के निशान पर टिक लगाना है और इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपका कलर आ गया। आने के बाद क्या करना पड़ेगा, फिर से इस पर क्लिक करना है और इसको कॉपी कर लेना है। और इसको कॉपी करने के बाद दोस्तों इसको एडजस्ट कर देना है, थोड़ा सा घुमा देना है, इस तरह से थोड़ा सा घुमा देना है। इस तरह से घुमाने के बाद फाइनली दोस्तों इसको लॉक करना है और लॉक करने के बाद इसको फिर से इस पर क्लिक करना है और इस पर फिर से क्लिक करना है और इसको सेलेक्ट कर लेना है और इसको सही के निशान पर टिक लगाना है और टिक लगाने के बाद इसको जूम करके बड़ा कर लेना है और इस टाइप से कर लेना है। और इस टाइप से करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एडजस्ट कर देना है और फिर से इसको क्लिक करना है और इसको क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको सीधा करना है। मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, अच्छा से देखिएगा तब आपको समझ में आ जाएगा और बना पाइएगा आप। तो इस तरह के कर देना है। करने के बाद दोस्तों क्या करना पड़ेगा, इसको सेव कर देना है। इस पर क्लिक करके एकजुट करके इसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद दोस्तों फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको इरेज कलर पर क्लिक करना है और इसको अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करते ही आपका कट हो गया। होने के बाद दोस्तों इसको सेव कर लेना है अपने गैलरी में। और गैलरी में सेव करने के बाद दोस्तों बैक आना है और बैक, बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, पिक्सा टाइप को ओपन करना है। जिस तरह मैं ओपन कर रहा हूँ उसी टाइप से आप ओपन करिएगा तब आपको समझ में आ जाएगा। और पिक्सा ऐप को ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप को देखने के लिए मिल जाएगा। इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और बैकग्राउंड में आ जाना है। और बैकग्राउंड में आने के बाद दोस्तों इसको सेलेक्ट करना है और इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जो सेव किए हैं उसको ले लेना है। जैसे मैं सेव किया हूँ उसको ले लेना है। तो देखिए दोस्तों मैंने सेव किया हूँ उसको मैंने ले लिया। और लेने के बाद दोस्तों ऐड पर क्लिक करेंगे। ऐड पर क्लिक करके इसको जूम करके 12 कर लेंगे। और 12 करने के बाद दोस्तों यहाँ बैकग्राउंड दिखाई देता होगा, इस पर क्लिक करके इस टाइप से आपको कर लेना है और इसको रिमूव कर देना है।
इस तरह से आपको कर लेना है। करने के बाद दोस्तों इसको थोड़ा सा इस टाइप से कर लेना है, जिस तरह मैं कर रहा हूँ उसी टाइप से आप कर लीजिएगा, तब आप आसानी तरीके से बना पाइएगा लोगो। तो हो गया। होने के बाद दोस्तों इसको सेव कर लेंगे, इस पर क्लिक करके इसको सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद दोस्तों फिर से पिक्सार्ट ऐप को ओपन करेंगे और पिक्सार्ट ऐप को ओपन पिक्सार्ट ऐप ओपन करने के बाद दोस्तों इसको डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद फिर से आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और फ्रॉम गैलरी में आपको आ जाना है। और फ्रॉम गैलरी में आने के बाद दोस्तों इसको सेलेक्ट कर लेना है। जिस तरह मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ उसी टाइप से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और इसको सेव करके यहाँ बैठा दीजिएगा। और यहाँ बैठाने के बाद दोस्तों इस तरह से कर लेना है। यहाँ बैठाने के बाद दोस्तों फिर से इसको लॉक करना है। और लॉक करने के बाद दोस्तों उस फोटो को लेना है जो फोटो आप लगाना चाहते हैं लोगो पर, उस फोटो को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों मैंने प्लस वाले आइकन पर क्लिक किया और फ्रॉम गैलरी में आ गया। आने के बाद दोस्तों फिर से आपको उस फोटो को लेना है जो फोटो आप लगाना चाहते हैं। तो दोस्तों मैंने ये फोटो लगाना चाहता हूँ, तो इसके लिए सही के निशान पर चूज कर लिया और सही के निशान पर टिक लगा दिए। लगाने के बाद दोस्तों इसको जूम करके थोड़ा बड़ा कर लेना है इस टाइप से। जिस टाइप से मैं बड़ा कर रहा हूँ उसी टाइप से आप कर लीजिएगा, आपको आप बना पाइएगा। तो इस टाइप से कर लेना है। करने के बाद दोस्तों इसको नीचे करके इसको यहाँ कर देना है। और यहाँ करने के बाद दोस्तों जो भी लोगो है आपका वो लोगो आप क्लिक करके आप बना सकते हैं। और इतना करने के बाद दोस्तों जो भी नाम है, जैसे मेरा नाम है टीच SONU, तो मैंने डाल रहा हूँ और आप भी डाल लीजिएगा। और डालने के बाद दोस्तों आपको फ्रंट में आना है और फ्रंट में आने के बाद दोस्तों इस फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेना है। आपको कोई भी फॉन्ट डालना नहीं है, इस फॉन्ट को सेलेक्ट कर लेना है।
इस फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको लॉक पर क्लिक करके इसको लॉक कर देना है। जिस तरह मैं कर रहा हूँ उसी टाइप से आप लॉक कर दीजिएगा। इसको लॉक कर देना है। और लॉक करने के बाद फाइनली दोस्तों क्या करना पड़ेगा, फिर से आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करना है और इसको सेलेक्ट कर लेना है। और सही के निशान पर टिक लगा के इसको चार बार कॉपी करना है। और इतना करने के बाद दोस्तों इसको सेव कर लेना है। जिस तरह मैं सेव कर रहा हूँ उसी टाइप से आप सेव कर लीजिएगा। और सेव करने के बाद दोस्तों इसको डिलीट कर देना है। जितना मैंने डाला हूँ सबको डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद दोस्तों फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और आपको फ्रॉम गैलरी में आ जाना है। और फ्रॉम गैलरी में आने के बाद दोस्तों इसको सेलेक्ट कर लेना है जो मैंने सेव किया हूँ उसको। और इसको सेव करने के बाद इसको छोटा करना है। इस टाइप से कर देना है। करने के बाद दोस्तों फिर से आपको इसको लॉक करना है और लॉक करने के बाद आपको पेंसिल पर आ जाना है। पेंसिल पर आने के बाद दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करना है और आपका जो भी नंबर है वो डाल सकते हैं, प्लस नाइन वन। और इस तरह के आपको एडजस्ट कर देना है।
इस तरह से एडजस्ट करने के बाद दोस्तों आपको इसको कलर पर जाना है और पीला कलर कर देना है। करने के बाद दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद। तो दोस्तों लोगो मेरा बन के तैयार हो गया, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।